हेलो चिल्ड्रन, पिछले टर्म पे हम डिस्कस कर रहे थे आपका chapter number two nationalism in India, वो डिस्कस किया जा रहा था। उसमें तमाम टॉपिक मैंने आपको पढ़ाया था। नॉन कॉपरेशन मूवमेंट पढ़ा दिया था, खिलाफत मूवमेंट पढ़ाया, फिर किस प्रकार नॉन कॉपरेशन मूवमेंट किस तरह स्प्रेड हुआ है और किस तरह वो वापस हुआ, वो सब कुछ मैंने बताया। साथ ही साथ आपने अलग अलग क्षेत्रों में भी देखा कि इस एनसीएम में कितने लोगों ने पार्टिसिपेट किया है। आगे टॉपिक मैंने बढ़ाया और आपको स्वराज पार्टी के बारे में बताया था, जहाँ चितरंजन दास और मोतीलाल नेहरू जैसे नेताओं के बारे में बताया। आगे डिस्कस किया, साइमन कमीशन डिस्कस किया था, बर्क एंड हेड का मैंने चैलेंज डिस्कस किया, नेहरू रिपोर्ट डिस्कस किया और जिन्ना रिपोर्ट डिस्कस किया। क्लियर? नेहरू रिपोर्ट जब रिजेक्ट हो गया तो मैंने आपको ये भी बताया था मोतीलाल नेहरू ने किस प्रकार राजनीति से, पॉलिटी से अपने आप को किनारा कर लिया और उनकी जगह लेने के लिए उनका बेटा यानी जवाहरलाल नेहरू राजनीति में एंट्री कर रहे हैं। 1929 में लाहौर में कांग्रेस का फिर से मीटिंग हुआ है। मैंने आपको बताया था पर ईयर मीटिंग होता था कांग्रेस का, और 1921 9 में ये मीटिंग हुआ है लाहौर में और उसकी अध्यक्षता की है खुद जवाहरलाल नेहरू ने। क्लियर? 1929 में जवाहरलाल नेहरू की मांग थी ऐसा है, अब हमें स्वराज नहीं बल्कि पूर्ण स्वराज चाहिए, टोटल कंप्लीट स्वराज चाहिए, ना कि स्वराज चाहिए। तो यहाँ एक बहुत बड़ा वर्ड आता है स्वराज और टोटल स्वराज यानी कंप्लीट स्वराज। कभी-कभी डिफर, डिफर करना मुश्किल हो जाता है, लोग पूछते हैं सर स्वराज तो वही मतलब अपना राज अपना राज, तो ये अंतर किस प्रकार इन दोनों में है? तो मैं बता दूँ, स्वराज मीन्स होता है जैसे इन ब्रिटिशर्स जॉब पा रहे थे, आईएएस का जॉब पा रहे थे या गवर्नर जनरल का या भारत सचिव का, बड़े-बड़े पोस्ट पा रहे थे, इंडियंस वहाँ तक नहीं पहुँच पा रहे थे। तो स्वराज का मतलब होता है कि भैया हमें भी वो जॉब दीजिए, ये कहता है स्वराज। कंप्लीट स्वराज क्या कहता है कि हमें उस जॉब को दीजिए और आपकी ड्यूटी है कि हमें वर्क करना समझाइए, ये होता है कंप्लीट स्वराज। जिस दिन हम वर्क करना सीख जाएँगे आप हमें छोड़ के चले जाइए, वो कहलाता है फ्रीडम। तो तीनों वर्ड में डिफरेंस है। आगे मैं जब मिलूंगा तो मैं लॉन्ग क्वेश्चन में इसे डिस्कस करूंगा, अभी बस इतना ही समझ लेते हैं। क्लियर? तो जवाहरलाल नेहरू क्या चाहते थे? कंप्लीट स्वराज। लाहौर में जब अधिवेशन हुआ तो उसमें जवाहरलाल नेहरू ने कहा कि हमें भाई पूर्ण स्वराज चाहिए, यही हमारी डिमांड है। और उसी के अकॉर्डिंग 26 जनवरी 1930 को इन्होंने पूर्ण स्वराज दिवस मनाया है भारत में पहली बार। क्लियर? तो कभी-कभी क्वेश्चन करता है कि पहला इंडिपेंडेंस डे कब मनाया गया, तो याद रखिएगा 26 जनवरी 1930 रावी नदी के किनारे रात को 12 बजे। क्लियर? यही झंडा फहराया गया था पहली बार इंडिया का। ठीक, तो हमेशा याद रखना यही पहला मनाया गया है भारत का स्वतंत्रता दिवस। 15 अगस्त 1947 में नहीं मनाया गया, बल्कि 26 जनवरी 1930 में मनाया गया है रावी नदी के किनारे। क्लियर?
तो आ, यहाँ क्वेश्चंस बनते हैं अच्छे खासे इससे रिलेटेड। आधी रात को इसलिए मनाया गया क्योंकि ब्रिटिशर्स ना जान पाए, नहीं तो अरेस्ट वगैरह हो जाएँगे, उन्हें स्वराज दिवस मनाने नहीं देंगे। इसलिए 26 जनवरी हमारा डेट बड़ा इंपॉर्टेंट है। जिस दिन इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन आया तो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन बहुत पहले ही तैयार हो गया था, लेकिन जवाहरलाल नेहरू ने जानबूझ के उसको रोक रखा क्योंकि 26 जनवरी हमारे लिए ऐतिहासिक दिन था। तो उन्होंने कहा ऐसा है जब इतने दिन हम लोग रुक गए तो थोड़े दिन और रुक जाते हैं और 26 जनवरी को हमारा संविधान लागू होगा और उसी डेट को हम रिपब्लिक डे के रूप में मनाएँगे। क्लियर? चलिए, इन्होंने मनाया और इसी समय राजनीति में वापसी आ रही है महात्मा गांधी की, और महात्मा गांधी अपने साथ कुछ डिमांड लेकर आ रहे हैं, कुछ मांग लेकर आ रहे हैं। तो वो अपने साथ एक ग्यारह डिमांड, ग्यारह मांग लेकर आए थे और उस समय भारत का वायसराय लॉर्ड इरविन है। गांधी ने वो डिमांड भेज दिया इरविन के पास कि इरविन जी हमारी ये ये मांगे हैं, इन्हें कृपया एक्सेप्ट कर लीजिए। उसमें सबसे बड़ी मांग थी कि नमक बनाने का अधिकार हम इंडियंस को भी दिया जाए। नमक क्या था? नमक बनाने का अधिकार केवल ब्रिटिशर्स के हाथों में था। और आप जानते हैं नमक कितना इंपॉर्टेंट होता है, चाहे वो मुकेश अंबानी हो या कोई गरीब हो, बिना नमक के कुछ भी अच्छा नहीं लगता, ना दाल ना चावल और ना ही मीट सब्जी, सब सब में नमक चाहिए, मुर्गी में भी नमक चाहिए। तो ये तो तो अंग्रेज जानते थे नमक की ज़रूरत सबको है, इसलिए वो क्या करते थे, नमक अपने बनाते थे और मन माफिक दाम पर उसे बेचते थे। बताओ, एक रुपए का नमक बनाते रहे होंगे तो उसे सौ रुपए का बेचते होंगे। अब गरीब बेचारे कहाँ से खरीद पाएँगे? तो गरीब बेचारे सूंघ बस लेते थे और समझ जाते थे मैं नमक खा लिया हूँ। ऐसे हालात हो गए थे। तो गांधी की एक मांग ये भी थी कि नमक बनाने का अधिकार कम से कम उन राज्यों को तो दिया जाए जो राज्य नदी के किनारे, समुद्र के किनारे बसे हैं। दूसरा, वाइन्स के शॉप को लिमिटेड कर दिया जाए, उन्हें बंद किया जाए। ऐसे ही ग्यारह मांगे इरविन के समक्ष उन्होंने रखी। इरविन ने उस डिमांड को पढ़ा और उनके डिमांड को फाड़कर फेंक दिया। गांधी ने कहा, बताओ, मैंने इतने रिक्वेस्ट के साथ आपसे कुछ डिमांड किया है और आपने हमें ऐसे रिजेक्ट कर दिया। देश मेरा, लोग मेरे, सब कुछ मेरा, आप राज कर रहे हो, हमें लूट रहे हो, ऊपर से हमारी डिमांड को नहीं मान रहे हो। अब लग रहा है तुम्हारे खिलाफ एक और मूवमेंट शुरू करने का समय आ गया है। उसी को हम कहते हैं सिविल डिसओबीडियंस मूवमेंट। इन्हें ही आप कहते हैं सविनय अवज्ञा आंदोलन। क्लियर? गांधी जी अपने अठहत्तर, सेवेंटी एट फॉलोअर के साथ साबरमती आश्रम से चलना स्टार्ट किए हैं 12 मार्च 1930। आपके बुक में 11 मार्च दिया है और कुछ जगह पे भी 11 मार्च दिया है, तो उसको सही कर लेना, याद रखना 12 मार्च को वो स्टार्ट किए थे चलना। अपने 78 फॉलोअर्स के साथ चलना शुरू किए और 240, 240 मील चले हैं।
दिन भर चलते, रात में गाँव में रुकते और गाँव वालों को अपना लक्ष्य समझाते, अपना उद्देश्य समझाते, ब्रिटिशों के खिलाफ उनका सपोर्ट मांगते और सुबह जब गांधी चलते तो उनके साथ पूरा गाँव साथ में हो जाता था। क्लियर? 6 अप्रैल को ये दांडी नामक नदी के किनारे पहुँचे हैं, दांडी नामक स्थान पर पहुँचे हैं और उनके पीछे खड़े होने वालों की संख्या लाखों में थी। अठहत्तर के साथ चलना शुरू किया और दांडी पहुंचकर इनके पीछे लाखों थे। अब सोचिए क्या चेहरा है ये महात्मा गांधी जो अपने मूवमेंट में लाखों को जोड़ चुका है। वहाँ जाकर इन्होंने समुद्र नदी से निकाला एक मुट्ठी नमक और अपने हाथ से बनाया। उन्होंने कहा, लो मैं तोड़ता हूँ ब्रिटिशों द्वारा बनाए कानून को, नमक मैं अपने हाथ से बनाता हूँ और आज शुरू करता हूँ एक नया मूवमेंट जिसे कहते हैं सिविल डिसओबीडियंस मूवमेंट। क्लियर? सविनय अवज्ञा आंदोलन। इसी जो ये इन्होंने ट्रेवल किया है इसी को कहते हैं दांडी मार्च, इसी को कुछ लोग कहते हैं साल्ट मार्च। क्लियर? ये बुढ़ा इंसान 240 मील चला है, वो भी धूप के लतेड़ों में। और गुजरात तो आप जानते ही हैं रूर प्रदेश कहलाता है जहाँ पानी की कमी है। अब सोचिए उस धूप में ये 70-80 साल का इंसान चल रहा है बिना चप्पल के। अब सोचिए इस इंसान ने कितना बड़ा योगदान दिया है आपके फ्रीडम के लिए। क्लियर? हम उन योगदानों को मानते नहीं हैं और इनको लगातार अब्यूज़ करते हैं, गंदी गंदी गाली देते हैं, लेकिन सच तो यही है कि इस नाम का योगदान बहुत बड़ा है। क्लियर? इन्होंने नमक बना के कानून तोड़ा, इनकी सहायता कर रहे हैं अब्दुल गफ्फार खान, सरोजनी नायडू, राजगोपालाचारी जैसे लोग, और हर एक जगह पर ब्रिटिशों द्वारा बनाए नमक कानून को तोड़ा गया और शुरू किया गया एक और मूवमेंट जिसे हम कहते हैं सिविल डिसओबीडियंस मूवमेंट। क्लियर? 1930 में एक व्हील चेयर मीटिंग होने वाला है जिन्हें हम कहते हैं गोलमेज सम्मेलन, राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस इसको कुछ लोग बोलते हैं, राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस। 1930 में पहला राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस किया गया। ये क्या है? तो कुछ नहीं है, एक ऐसे गोल मेज होता है लंदन में और गोल मेज के सबसे फ्रंट पे बैठे रहेगी महारानी, British prime minister, vice prime minister, विपक्षी पार्टी का नेता और तमाम कांग्रेस के नेता, महिला आयोग के नेता, ब्रिटिश सांसद, सभी लोग उसी गोल मेज के किनारे बैठे रहेंगे और सोचेंगे कि इंडिया में किस प्रकार का सुधार किया जाना चाहिए। इसी गोल मेज सम्मेलन में ये बातें होती हैं। तो 1930 में पहला गोल मेज सम्मेलन लाया गया। इरविन ने कहा आइए गांधी जी हम लोग यहीं पे बात करते हैं, क्यों आंदोलन आप कर रहे हैं ये वो। गांधी ने कहा जब मैंने डिमांड किया था तब तो आप बताए नहीं, और जब हमने आंदोलन शुरू कर दिया तो आप हमें इनवाइट कर रहे हैं, हम में से कोई नहीं जाएगा तुम्हारे गोलमेज सम्मेलन में, और कोई भी कांग्रेस का नेता गोलमेज सम्मेलन में नहीं गया।
आप जानते ही हैं कांग्रेस भारत की सबसे बड़ी पार्टी थी उस समय, तो आपकी मीटिंग तो ज़रूर हुई, लेकिन मीटिंग में भारत की सबसे बड़ी पार्टी ही नहीं पहुँची, इसीलिए इस मीटिंग को कहा जाता है बिना दूल्हे की बारात। क्लियर? मतलब सबसे बड़ी पार्टी ही नहीं है और आप कह रहे हैं इंडिया में हमें क्या करना चाहिए, आपके इस मीटिंग का कोई मतलब नहीं है। फिलहाल मीटिंग हो गया था, इसी मीटिंग में साइमन रिपोर्ट पारित किया गया था और बोला गया था इंडिया में कोई सुधार करने की ज़रूरत नहीं है। हालाँकि उसमें कांग्रेस का कोई नेता था ही नहीं, कांग्रेस गया ही नहीं था। इधर कांग्रेस का मूवमेंट चल रहा है, सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट, जिसमें गांधीवादी तमाम लोग पार्टिसिपेट कर रहे हैं, हर एक कांग्रेसी नेता। तो याद रखिएगा सिक्स अप्रैल को ये स्टार्ट हुआ है मूवमेंट। क्लियर? नेक्स्ट हेडिंग है how was this movement different from non cooperation movement. Short form लिख दिया हूँ एनसीएम। ये असहयोग आंदोलन से किस प्रकार डिफर है? तो निश्चित तौर पे डिफर है। एनसीएम का जो पर्पज था वो स्वराज था, जबकि सीडीएम का जो पर्पज है वो पर्पज है कंप्लीट स्वराज। दूसरी बात, नॉन कॉपरेशन मूवमेंट में हम लोग नॉन कॉपरेट करते थे, असहयोग करते थे। ब्रिटिश कोई कानून कहता तो हम उसको सहयोग नहीं करते थे, हम उस सहयोग को मतलब उसको बातों को नहीं मानते थे, हम उनके रूल और रेगुलेशन को फॉलो नहीं करते थे। ये असहयोग में था। सिविल डिसओबीडियंस मूवमेंट में क्या है भैया, हम आपका सहयोग भी नहीं करेंगे और आपके बनाए कानून को हम तोड़ेंगे भी। क्लियर? हड्डी नहीं तोड़ेंगे, कानून तोड़ेंगे। क्लियर? यानी नॉन वायलेंस के जरिए ही हम आपके सारे रूल और रेगुलेशन की धज्जियाँ उड़ा देंगे। वो रूल और रेगुलेशन जो इंडियंस के अधिकारों को कुचल रहा हो, वो रूल और रेगुलेशन जो इंडियंस को उनके देश में ही उन्हें अधिकार न दे रहा हो। क्लियर? साथ ही नॉन कॉपरेशन मूवमेंट में कुछ वर्गों ने सपोर्ट किया था, हालाँकि सभी वर्ग थे लेकिन उनकी मात्रा कम थी। लेकिन सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट में बहुत बड़ी मात्रा थी, महिला महिलाएँ सब घर से निकल गई थी, विलेजर वगैरह सब इनके पीछे हो चले थे। तो मूवमेंट बहुत बड़ा था, बहुत तेज था और इस मूवमेंट ने इंडियंस वायसराय इरविन क्या सीधे लंदन तक को हिला कर रख दिया। क्लियर? क्योंकि मैक्सिमम क्लर्क वगैरह और जो छोटे छोटे जाते वो इंडियंस करते थे। अब वो इंडियंस क्या करेंगे भैया, मैं काम नहीं करूँगा, साथ ही आपके बनाए रूल्स को मैं तोड़ूँगा भी। तो ब्रिटिशर्स को बड़ा नुकसान हो रहा था। फॉरेन क्लोथ्स को इन्होंने त्याग दिया, हेल्प करना छोड़ दिया, तो इंडियन तो ब्रिटिशर्स को बड़ा नुकसान हो रहा था। क्लियर? ब्रिटिश महारानी ने कहा लॉर्ड इरविन जी, अरे ग्यारह मांगे थी गांधी के मान लिए होते, कम से कम इतना बड़ा मूवमेंट तो नहीं होता। अब जाओ किसी तरह बुढ़ऊ को मनाओ, नहीं तो ये मूवमेंट तो बहुत घातक हो रहा है हमारे लिए। इरविन आया है गांधी से मिलने और गांधी से कहा, गांधी जी आप क्यों नाराज हो रहे हैं, आपकी बातों को हम सुनेंगे, आइए हम दोनों बात करते हैं। उसी को हम कहते हैं गांधी इरविन पैक्ट, जो हुआ है 5 मार्च 1931 में।
क्लियर? गांधी भी चले गए, चलो भैया अगर आपको सुनना चाहते हैं तो चलिए, मीटिंग करने से क्या नुकसान है, चलो हम लोग मीटिंग करते हैं। मीटिंग हुआ है तो गांधी इरविन पैक्ट में क्या मीटिंग हुआ वो देखते हैं। इरविन ने कहा गांधी जी आपकी जितनी भी डिमांड है, ग्यारह डिमांड है और भी डिमांड है, उन सारे डिमांड को मैं मान लूँगा, उसमें नो एक्सक्यूज, मैं सारे डिमांड को मान लूँगा, लेकिन आपको सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में आना है जो लंदन में होगा 1931 में। क्लियर? गांधी ने कहा आप सारी डिमांड मांगेंगे? उन्होंने कहा एकदम हम सारी डिमांड आपके मानेंगे, बस सिविल डिसओबीडियंस मूवमेंट को आप ख़त्म कीजिए, उसको ख़त्म कर दीजिए, राउंड टेबल में आइए, हम आपकी सारी डिमांड वहाँ सुन लेंगे। क्लियर? गांधी ने कहा चलिए ठीक है, अगर ऐसी बात है तो ठीक है भैया मैं आऊँगा, चलिए आप लोग, मैं लंदन में जब मीटिंग होगा तो मैं आऊँगा, अपने इस सविनय अवज्ञा आंदोलन को मैं रिटर्न करता हूँ, वापस लेता हूँ। क्लियर? तो गांधी जी रिटर्न तो कर लिए सविनय अवज्ञा आंदोलन को और लंदन में सेकंड राउंड टेबल में पार्टिसिपेट करने के लिए ये राजपूताना नामक जहाज से पहुँच गए लंदन। क्लियर? तो गांधी जब यहाँ पहुँचे हैं लंदन में तो कहा जाता है सेंट थॉमस पैलेस, याद रखना एक नाम, सेंट थॉमस पैलेस में राउंड टेबल मीटिंग होता था, कॉन्फ्रेंस उसी में होता था। सेंट थॉमस पैलेस लंदन का बहुत बड़ा पैलेस था, बहुत बड़ा महल था जहाँ महारानी रहती हैं, वही मीटिंग होना था। तो गांधी जब पहुँचे तो बेचारे राजपुताना जहाज से पहुँचे हैं तो थक गए थे, इनके कपड़े वपड़े बड़े गंदे हो गए थे। तो जब ये सीढ़ियों से चढ़कर महारानी के पास जा रहे थे तो उस समय ब्रिटेन में जो अपोजिशन लीडर था, अपोजिशन का जो लीडर था वो चर्चिल था। यहीं चर्चिल ने एक सेंटेंस बोला। चर्चिल ने कहा इस नंगे भिखारी बेगर्स को देखो, आज इतनी इसकी हिम्मत हो गई कि ये महारानी के बराबर बैठेगा उन्हीं के सिंहासन पे, उन्हीं के चेयर पे। क्लियर? तो चर्चिल हालाँकि और भी अपशब्द यूज़ किया गांधी के लिए, उसने बहुत मतलब गाली भी एक तरह से दी है महात्मा गांधी को, फिलहाल जो भी हो। गांधी पहुँच गए मीटिंग में और राउंड टेबल मीटिंग शुरू हुआ। इरविन ने कहा बताइए जी गांधी जी क्या परेशानी थी आपको, क्या बात है? गांधी ने कहा मेरी वही डिमांड है, आप डिमांड मान लीजिए। इरविन ने कहा और कोई डिमांड हो तो बताइए। गांधी डिमांड कुछ और कर रहे थे, भगत भगत सिंह के लिए कुछ बोलना चाह रहे थे वहाँ पे, लेकिन इरविन और गांधी के बीच एक बहस हो गया, बहस तेज हो गया महात्मा भगत सिंह के नाम पे। तो इरविन ने कहा ऐसा है गांधी जी, हम आपकी एक भी डिमांड को नहीं मानेंगे, आपके जो मैंने वादा किया वो सब मैं तोड़ता हूँ, तुम्हारा एक भी डिमांड नहीं मांगूँगा, जाओ तुमको जो करना हो कर लो। तो गांधी इरविन पैक्ट में इरविन चालाकी दिखा दिया। गांधी से बोला था आंदोलन वापस ले लीजिए, हम आपकी बात मान लेंगे, अब आप बताइए।
आप आंदोलन कर रहे हैं, सबसे कह रहे हैं कि हम आपके लिए कुछ करेंगे, कुछ करेंगे, और आपने आंदोलन वापस ले लिया। फिर कुछ दिन बाद आएँगे और कहेंगे ऐसा है आपके लिए मैं कुछ नहीं ला पाया, चलो फिर से आंदोलन करते हैं, तो जनता का उतना पार्टिसिपेशन नहीं हो पाएगा जितना पहली बार में हुआ था। इसीलिए यहाँ इरविन चालाक हो गया और महात्मा गांधी थोड़े पीछे हो गए। क्लियर? हालाँकि गांधी को कहा जाता है 50 साल के फ्यूचर का पता था, गांधी बहुत दूरदर्शी इंसान थे, लेकिन यही थोड़े वो विफल हो गए हैं, अनसक्सेस हो गए हैं। क्लियर? गांधी बड़े निराश हुए, उन्होंने कहा आपने वादा किया था। इरविन ने कहा कौन सा वादा, कोई वादा नहीं, आप जाइए जो करना हो कर लीजिए। गांधी निराश होकर बेचारे इंडिया में लौटे हैं और दोबारा उन्होंने सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट की शुरुआत कर दी। लेकिन इरविन तैयार था, उसने क्या किया, जितने भी बड़े-बड़े नेता थे उनको अरेस्ट कर लिया। नेता अरेस्ट हो गए। सेकंड जो आपने स्टार्ट किया था उसका आपको रिजल्ट नहीं मिल पाया। क्यों? क्योंकि जनता अब उस तरह से आप में पार्टिसिपेट नहीं कर पाई जिस तरह उन्हें करना था, क्योंकि कहीं ना कहीं वो गांधी से थोड़े नाराज हो गए थे कि बताओ जब मन करता है आंदोलन शुरू कर देते हैं, जब मन करता है आंदोलन वापस कर देते हैं, हम अपने स्कूल को छोड़ कर आ रहे हैं, हम अपनी जॉब को छोड़ कर आ रहे हैं और हम तुम्हारे साथ हमेशा ऐसे नहीं पार्टिसिपेट करते। भैया लड़ाई लड़ना है तो अंतिम तक लड़ो, बीच में आप लड़ाई क्यों बंद कर देते हो? क्लियर? तो जनता का वह समर्थन नहीं मिल पाया गांधी को। और दूसरी बात, जब सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट शुरू हुआ, उस मूवमेंट का ज़्यादा फल नहीं निकल पाया। गांधी अरेस्ट हो गए, जवाहरलाल नेहरू अरेस्ट हो गए, अब्दुल गफ्फार खान अरेस्ट हो गए, सब लोग अरेस्ट हो गए। और नेताओं के अरेस्ट होने पर पब्लिक समझ नहीं पाई कि उन्हें करना क्या है। क्लियर? सेना के लिए जिस तरह सेनापति इंपॉर्टेंट है, मूवमेंट के लिए उसी प्रकार उनका लीडर इंपॉर्टेंट है, क्योंकि लीडर ही बताता है कि आपको करना क्या है, कैसे करना है, कैसे आपको रहना है, किस प्रकार कहाँ मूवमेंट करना है, ये सब कुछ लीडर ही बताएगा। और जब लीडर ही अरेस्ट हो गया तो मूवमेंट का कोई रिजल्ट ही नहीं निकल सकता, क्योंकि साधारण जनता जान ही नहीं पाएगी उसे करना क्या है। क्लियर? यही कारण रहा कि दोबारा शुरू किया गया सविनय अवज्ञा आंदोलन अनसक्सेस हो गया और 1934 को महात्मा गांधी ने जेल में ही इसे वापस ले लिया। क्लियर? क्योंकि करने का कोई मतलब ही नहीं था। फिर गांधी की बड़ी आलोचना हुई। गांधी ने कहा बताइए आपने फिर ये क्या किया, आंदोलन वापस ले लिया। गांधी ने कहा चलिए वेट करिए, अगली बार जो भी मैं लड़ाई लड़ूँगा निश्चित तौर पर मैं ऐसी लड़ाई लड़ूँगा जिस लड़ाई से हमें स्वतंत्रता जरूर मिलेगी, और जब तक वो मिलेगी नहीं मैं अपने कदम पीछे नहीं खींचूंगा, ये मेरा वादा है। चाहे उसमें वायलेंस हो या नॉन वायलेंस हो, पीसफुल हो या चाहे जैसा हो, मैं आंदोलन वापस नहीं लूंगा, जो अगली बार शुरू करूंगा, ये मैं आपसे वादा करता हूं।
क्लियर? इसीलिए 1942 को जब क्विट इंडिया मूवमेंट शुरू हुआ, भारत छोड़ो आंदोलन शुरू हुआ, उसमें वायलेंस भी हुए हैं काफ़ी कुछ, लेकिन फिर भी गांधी ने अपने इस मूवमेंट को वापस नहीं लिया और उसी मूवमेंट ने आपके देश को आज़ाद कराया, स्वतंत्रता दी है। क्लियर? यहाँ मैं एक नाम बार बार ले रहा हूँ अब्दुल गफ्फार खान के बारे में, तो उनके बारे में आप थोड़ा जान लीजिए, आपको पता होना चाहिए। ये पाकिस्तान, इस समय वर्तमान में पाकिस्तान और उस समय इंडिया में ही थे, तो पाकिस्तानी हैं ये। इनका वो सीमांत गांधी भी कहते हैं। क्यों? क्योंकि इनका जो मोटिव है, जो पर्पज है, वो बिल्कुल महात्मा गांधी की तरह हुआ करता था, इसलिए पाकिस्तानी लोग इन्हें सीमांत गांधी का एक टाइटल दिए थे। क्लियर? इन्होंने लाहौर से पेशावर तक का ट्रेवल किया था और जाके वहाँ नमक कानून को तोड़ा। ऐसे ही राजगोपालाचारी और सरोजनी नायडू ने साउथ इंडिया में यानी दक्षिणी भारत में ट्रेवल किया था और नमक कानून को तोड़ा था। यानी ये जो सी डी एम मूवमेंट है ये ऑल इंडिया में फैला था, जहाँ अलग-अलग लोगों ने इसको लीड किया। क्लियर? एक बात और याद रखिए, गांधी इरविन जो पैक्ट हुआ था ना, जब इन दोनों की मीटिंग हुई थी, इसे सरोजनी नायडू ने कहा था दो आत्माओं का मिलन है, टू सोल मर्ज, एक दूसरे से आत्माएँ मिल रही हैं, महात्मा मिल रहे हैं। लेकिन सच तो ये है, गांधी तो जरूर महात्मा था, लेकिन आपने इरविन की सोच को नहीं पढ़ा, वो महात्मा के लायक ही नहीं था। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट याद रखना, ये तीनों कॉन्फ्रेंस जो हुआ है 1930, 1931 और 1932, वो मैं आगे डिस्कस करूंगा। इन तीनों कॉन्फ्रेंस में जो ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर थे वो प्राइम मिनिस्टर जी मैकडोनाल्ड जी थे। कौन था? मैकडोनाल्ड। क्लियर? तो याद रखना, ये नाम कभी-कभी पूछ लेता है कि राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर नेम, तो याद रखिएगा यही है। क्लियर? कभी-कभी क्वीन का नाम पूछ लेता है, ब्रिटिश महारानी कौन थी, तो एलिजाबेथ फर्स्ट थी, सॉरी एलिजाबेथ सेकंड थी, सॉरी एलिजाबेथ कौन थी, सेकंड थी। क्लियर? तो ये पॉइंट याद रखना। दूसरा, पिछले टर्म पे मैंने साइमन कमीशन पढ़ाया था आपको, तो मैंने साइमन कमीशन को बताया था कि इसको लीड कर रहा था स्टेफोर्ड क्रिप्स, तो थोड़ा मुझसे मिस हो गया। स्टेफोर्ड क्रिप्स लीड नहीं कर रहे थे, बल्कि उसको लीड कर रहा था जॉन साइमन। स्टेफोर्ड क्रिप्स वो दूसरे सबसे बड़े, साइमन कमीशन में दूसरे सबसे बड़े मेंबर थे। क्लियर? और जो मैं तीसरा बात की, जो दूसरा मैंने उस समय बताया था ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर, वो तीसरे नंबर का था। तो साइमन कमीशन को लीड किया है जॉन साइमन और दूसरा क्रिप्स। क्लियर? तो ये पॉइंट याद रखना, मुझसे मिस हो गया था, जॉन साइमन का नाम नहीं आ रहा था, उसी के नाम पर इसे साइमन कमीशन, साइमन कमीशन भी कहा जाता है। क्लियर?
तो याद रखिए ये 78 फॉलोअर के साथ गांधी जी निकले थे। यहीं गांधी ने बहुत बड़ा योगदान दिया था, बहुत बड़ा यहाँ इनका सेक्रीफाइस रहा है, बलिदान इन्होंने दिया है, क्योंकि गुजरात की रेत पर वो भी नंगे पैर चलना बिल्कुल इम्पॉसिबल था, क्योंकि जहाँ जहाँ ये पैर रखते थे कहा जाता है इनके पैर में छाले पड़ जाते थे, लेकिन फिर भी ये इंसान कभी रुका नहीं और उन्हीं छालों के साथ ही ये आगे ट्रेवल किया है। अंतिम समय कहा जाता है जब इन्होंने मूवमेंट को मतलब स्टार्ट किया उस समय ये तीन दिन तक बेहोश रहे थे, इतना दर्द था इनके शरीर में। क्लियर? जिस दिन गांधी अपने मार्च को स्टार्ट करना शुरू किए थे उस समय इंडियंस जो पत्रकार थे वो केवल इंडियंस नहीं बल्कि ब्रिटिश जो भी पत्रकार थे वो सब इनके पीछे पीछे न्यूज़पेपर वगैरह से इनके पीछे पीछे हो गए थे कि गांधी देखो करता क्या है। जब इतना बड़ा उनका जो मांग थी, डिमांड थी, उसे इरविन ने रिजेक्ट कर दिया था, तो वो गांधी के पीछे पीछे घूमते थे। बारह मार्च को सुना, तेरह मार्च को सोचते थे अब कुछ गांधी करेगा, फोर्टीन मार्च को कुछ करेगा, लेकिन गांधी कुछ करते ही नहीं थे। न्यूज़पेपर वाले कहते बताओ कब करेगा, कब करेंगे, कब करेंगे। छः अप्रैल को जब इन्होंने नमक उठाया और नमक कानून बनाकर तोड़ा, नमक बनाकर कानून को तोड़ा, पत्रकारों ने कहा अरे यही नमक ही बनाना था, नमक ही बनाना था तो बगल के गड्ढे से ही बना लिए होते, कम से कम हम लोग को इतना दिन दौड़ाया तुमने। तो दौड़ाने का एक पर्पस था, क्यों? क्योंकि गांधी अपने मूवमेंट में सभी लोगों का पार्टिसिपेशन चाहते थे। सभी लोग पार्टिसिपेट करेंगे तो एक प्रेशर बनता ना ब्रिटिशर्स के ऊपर, इसलिए ये मार्च किए थे कि सभी लोग मेरे साथ जुड़ जाएँगे और मेरा ये मार्च एक बहुत बड़ा मार्च बनेगा। तो निश्चित तौर पर बहुत बड़ा मार्च था ये साल्ट और दांडी मार्च, निश्चित तौर पर बहुत बड़ा। हर एक वर्ग पार्टिसिपेट किया, क्या स्टूडेंट, क्या ट्रेडर, क्या जमींदार, क्या पीजेंट, क्या फैक्ट्री वर्कर, सबने पार्टिसिपेट किया। निश्चित तौर पे बहुत बड़ा मूवमेंट था। अफसोस इस बात का है कि यहाँ इरविन थोड़ा चालाक निकल गया और गांधी जी और नेताओं की सोच वहाँ तक पहुँच नहीं पाई, और यही कारण है कि इतना बड़ा मूवमेंट विफल हो गया। लेकिन इस मूवमेंट ने कहीं ना कहीं ब्रिटिशर्स को एक डर तो दे ही दिया था। ये डर ये था कि वो समय दूर नहीं जब हम अगला मूवमेंट करेंगे और वो ऐसा मूवमेंट होगा जिस मूवमेंट से आपकी जड़ें हिल जाएँगी। क्लियर? चलो सभी लोग भी जेल में चले गए। 1932 को सेकेंड राउंड टेबल मीटिंग हुआ है और इस राउंड टेबल में कांग्रेस का कोई मेंबर नहीं गया, क्योंकि कांग्रेस के सारे नेता कहाँ हैं, अरेस्ट हो चुके हैं। क्लियर? यानी सिंपल मैं कहूँ तो पहला जो राउंड टेबल मीटिंग हुआ, कॉन्फ्रेंस हुआ, और तीसरा जो हुआ इसमें कांग्रेस पार्टिसिपेट नहीं किया, केवल दूसरे में पार्टिसिपेट किया है महात्मा गांधी कांग्रेस के मेंबर बनके।
क्लियर? कभी-कभी क्वेश्चंस बनता है कि सर तीनों कॉन्फ्रेंस में कौन गया, तो नाम नोट कर लेना, मैं लिखा नहीं वो नाम तुम नोट करो। जिन्ना, सरोजनी नायडू, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, मदन मोहन मालवीय, ये चार बड़े भारतीय नेता हैं जो तीनों कॉन्फ्रेंस में गए हैं। क्लियर? जिन्ना जी मुस्लिम लीग के अध्यक्ष, मदन मोहन मालवीय हिंदू युवा वाहिनी के अध्यक्ष, भीमराव अंबेडकर दलित वर्ग संघ के अध्यक्ष, सरोजनी नायडू महिला आयोग के अध्यक्ष। ये चारों अलग-अलग सभाओं के अलग-अलग सभा, अलग-अलग जो वो बनाया था उन्होंने कमेटी, उसके हेड थे, इसलिए गए थे। और कांग्रेस का हेड महात्मा गांधी बनकर गए थे केवल सेकेंड राउंड टेबल में। क्लियर? आज का लेक्चर मैं यहीं रहने देता हूँ। तो तीन कॉन्फ्रेंस कल मैं डिस्कस करूँगा कि तीसरे कॉन्फ्रेंस में क्या बातें हुई, क्या रिजल्ट आया तीसरे कॉन्फ्रेंस का, वो मैं कल डिस्कस करूँगा। कल ही आपका लास्ट क्लास भी ले लूँगा, यानी कल फर्स्ट है, फर्स्ट अगस्त है, और आपका हिस्ट्री का चैप्टर नंबर टू भी फिनिश हो जाएगा। यानी जो आपके प्री क्वार्टरली एग्जाम का जो पोर्शन है, यानी हिस्ट्री के दो चैप्टर, ज्योग्राफी का फर्स्ट चैप्टर, सिविक्स का फर्स्ट चैप्टर, वो कल कंप्लीट हो जाएगा। आपके पास समय है, आपका पेपर शायद सेवन या एट को है, तो अच्छा खासा गैप मिल गया आपको, दो तीन चार पाँच, अच्छे खासे पाँच छः दिन का गैप मिल गया है। मतलब गैप क्या मिला है, पेपर तो चार अगस्त से ही स्टार्ट है, लेकिन एसएसटी का पेपर सिक्स या सेवन को है, तो आप तैयारी कर सकते हैं बड़े आराम से। एक बात फिर मैं बता दूँ, मेरा वीडियो देखते हैं तो आपको अलग से पढ़ने की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि जो भी क्वेश्चंस बनेंगे वो मेरे लेक्चर में से ही बन जाएँगे। क्लियर है? क्वेश्चंस लेंदी बन नहीं रहे हैं, फिल इन द ब्लैंक्स है छोटा, एमसीक्यू है छोटा, वन वर्ड है छोटा, ट्रू फॉल्स है छोटा, यानी जो भी आपको पढ़ना है वो एक तरह से छोटा-छोटा पॉइंट पढ़ना है। तो ये डेट बड़े इंपॉर्टेंट है कि मीटिंग कब हुआ, कब दांडी मार्च स्टार्ट हुआ, सहयोग नॉन कॉपरेशन मूवमेंट किस डेट को स्टार्ट हुआ, ये डेट बड़ा इंपॉर्टेंट है, इसलिए डेट को याद रखिए क्योंकि वन वर्ड में इससे रिलेटेड क्वेश्चंस बनाए जा सकते हैं। क्लियर? तो नेक्स्ट वीडियो में मैं आपका ये चैप्टर नंबर टू फिनिश कर दूँगा। आपके प्री क्वार्टरली एग्जाम की तैयारी निश्चित तौर पे आप शुरू कर चुके होंगे, काफ़ी कुछ टॉपिक आप तैयार भी कर चुके होंगे, क्योंकि चैप्टर हिस्ट्री या एसएसटी की मैं बात करूँ तो बहुत मज़ेदार सब्जेक्ट होता है, पढ़ने और समझने में मज़ा आ जाता है, क्योंकि स्टोरी स्टोरी और पूरा स्टोरी है तो पढ़ने में भी मज़ा आता है। निश्चित तौर पे बहुत से बच्चों ने तैयारी शुरू कर दी होगी और बहुत से बच्चों की तैयारी हो भी चुकी होगी तीन चैप्टर्स की। जिसकी तैयारी नहीं है वो शुरू कर दे तैयारी, क्योंकि फोर अगस्त से आपका पेपर स्टार्ट होने वाला है। समय कम है और सब्जेक्ट ज़्यादा हैं।
क्लियर? तो नेक्स्ट वीडियो में मैं तीनों कॉन्फ्रेंस एक बार आपको राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस बनाऊंगा, साथ ही आपका पूना पैक्ट के बारे में डिस्कस करूंगा, गांधी अंबेडकर कॉन्फ्रेंस डिस्कस करूंगा, 1937 इलेक्शन डिस्कस करूंगा, quit India movement, Indians freedom, ये सब कुछ डिस्कस करूंगा नेक्स्ट वीडियो, यानी वो लास्ट वीडियो होगा जहां मैं आपके चैप्टर को फिनिश कर दूंगा। क्लियर? तो आप अपनी तैयारी शुरू कर दीजिए, मेरे वीडियो के साथ ही अपना सब कुछ तैयारी कीजिए, वीडियो को देखकर ही अपने क्वेश्चंस को खुद ही तैयार कर सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे हम कुछ और पॉइंट के साथ, यानी कुछ और टॉपिक लास्ट वीडियो डिस्कस करूंगा। Okay, thank you.